तो आप भी चाहते हैं कि आपकी इस्टाग्राम की फोटो पैसे दस जार पचास जार एक लाख लाइक साथ है तो उसके लिए आप सब्सक्राइब पर यह थोड़ी बहुत एडिटिंग एंड मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि एसी तबाही एडिटिंग एक एप्लिकेशन के दूख उस एप्लिकेशन का नाम है लाइट रूम जो की काफी अच्छी आपकी फोटो को इन्हेंस कर देता है अगर मैं आप सब को एक फोटो दिखाऊं को आप देख सकते है यही एक बंदे की फोटो एंड इसको एक नॉर्मन सी फोटो में इसको मैंने चेंज कर दी रहा इस फोटो में तो आप देख सकते हैं काफी अलग हो जाती है काफी डिफ्रेंस आ जाता है दोनों फोटो के बीच में यह लाइट रूम करता क्या है कि यह हमारी फोटो को आपके सामने एंड बताऊंगा कि आप कैसे इस एप्लिकेशन का और अच्छे से यूज कर सकते हैं अपनी फोटो को जहां भी आप सब को पोस्ट करना है तो मूब करते हैं अपने वीडियो के तरह हो मेरा नाम अपंजेश एंड यूर वोचिंग टेकंटॉप चैनल जोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला हो लाइट रूम अप्लिकेशन की वीडियो को स्कार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल में है तो नीचे रेडियो का सब्सक्राइब करके ग्रेग कर लें ताकि एसे वीडियो का देख सकें तो मूब करते अपने वीडियो के तरफ आप मेल लेके चलता हूं आप सबको पने फोन में दिखाता हूं कैसे इस फोटो को करनी है एटेट मस्त वाली हम आचुके अपने स्क्रीन में फोन के एड़ यहां पर आप सबको दिख रहा होगा दीजिख भीटोब लाइतरों इस फोटो को एड़ कर सकते हैं एड़ करने से पहले अगर मैं आप सबको चुछने पहले इस फोटो को एडिट किया था जो कि मैं आप सब आप वीडियो में दिखाया था तो आप बैक्त करने से पहले अब है अल्यात्यों sum year inevitable अपने दीख व जोई चीज़ देखिए Lightroom क्या करता है इसके उपर Lighting डाल देता है तो काफी attractive लगने लगता है हमारी कोई सी भी photo जिसमें light आ रही हो अगर low light में भी आप photos click करते हैं तो guys Lightroom काफी बढ़िया मैं आप सबको prefer करूँ हो कि आप जा सकते हैं इस photo editing application के साथ तो सबसे पहले मैं अभी आप सबको एक new edit करता हूँ और बताता हूँ मैंने कैसे इस photo को edit किया था तो मैं अभी जल्दी से इसको फिर से new ले लेता हूँ तो new लेने के लिए आप सबको क्या करना होगा यहाँ पे plus का option है इस plus पे click करिए यहाँ पे search होगा यहां से मैं अपनी photo को इसी भी ले लेता हूँ तो यह जो photo को यहां से add कर लिया तो मैंने यहां पे अपनी एक normal सी photo को ले लिया है आप सब देख सकते हैं अभी मैंने कुछ नहीं की है तो आप सब को यहां पे देखिए नीचे में बहुत सारे options में लेंगे तो मैं step by step आप सबको clear कर देता हूं क्या क्या option कहां पर use होते हैं तो आप सबको यह जो दो options दिख रहे हैं यह paid option से तो इसको आपको छूना भी नहीं है यहां आप थोड़ी बहुत cropping कर सकते हैं प्रोफाइल को आप सबको छूना निये and main thing यहां पर आप सबको दिख रहा है auto का option जैसी आप सबको click करेंगे आप देख सकते हैं आपकी photo auto edit हो गई auto enhance हो गई है तो guys यह जो feature है इस lightroom का इसमें आप सबको ज्यादा कुछ आपकी मेहनत नहीं लगी आप सबको एक normal सी photo देगी अगर आप सबको यह अच्छा नहीं लग रहा फिर भी आप सबको edit करना है तो यहां पर main thing यहां पर light का option है इस light पर click करेंगे तो आप सब देख सकते हैं कुछ options खुल गया है मैं एक एक करके बता तो सबसे पहले हमें exposure set करना होता है तो हमें exposure ना तो जादा ना तो कम तो हम थोड़ा normal exposure यहां पर set कर लेते हैं इतना exposure सही है and contrast हमें check करना होगा हम थोड़ा high रखते हैं contrast and अब देख सकते हैं यहां पर contrast थोड़ा high रखा गया and highlight से दोस्तों क्या होता है यह जो आपकी photo है काफी highlight हो जाएगी तो इसको normal सही रखना है and shadow की बात करें तो shadow भी यहां पर अगर मैं low कर देख सकते हैं आपकी photo थोड़ी हो जाएगी blackish type तो इसको थोड़ा सा normal रखें and whiteish की बात करें तो whiteish में आप देख सकते हैं मैं अगर up down करता हूं तो आप सब वो आपकी उपर है आपको passive editing करनी है तो मैं इसको थोड़ा करता हूं 20 पर रखता हूं and black पे जादा guys black मत करिएगा इसको थोड़ा normal रखेगा and अभी मैंने यहां के light की सारे setting clear कर चुका हूं and guys अब आप सबको आगे बढ़ना है यहां पर main thing पर आते हैं यहां पर आप सबको color choose करने का option दिख जाएगा तो एके करके मैं बताता हूं यहां पर temperature का option दिखेगा तो temperature को अगर मैं यहां से घटाता हूं तो आपकी photos में थोड़ी थोड़ी blueness आ जाएगी जैसी आप सबको type की photo चाहिए वो आपकी बना के देगी अगर मैं इसको इस side करता हूं तो आप देख सकते हैं आपकी photo थोड़ी थोड़ी yellowist start हो गई तो जादा मैं इसको yellow ना करके यह बाहर का natural है तो मैं थोड़ा सा yellowist रखूँगा अगर आप सब अपनी photos को room में click करते त तो आप आप सबको blue में आप blue के side जाना चाहिए तो अगर मैं tint की बात करूँ तो यहाँ पर आप tint से देख सकते हैं green हो रहा है तो मैं इसको ज्यादा छेड़ूंगा नी 7 पर रखूँगा and vibrant से क्या होते दो यहाँ पर आप सबकी photo को आप देख सकते हैं यहाँ पर normal सी हो and थोड़ा सा vibrance करते ही आपकी photo में जाना गई and saturation वो आपकी उपर depend करते हैं मैं ज्यादा नहीं रखूँगा क्योंकि over lighting भी guys अच्छी नहीं होती है and आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ थोड़ी बहुत editing same वैसी कर रहा हूं and हमारी photo थोड़ी थोड़ी अब auto enhance होती जा रही है and main thing यहाँ पर mix का option है इस पर आप click करेंगे and guys यहाँ पर जो main thing है यह चीज अगर आप सब को आपकी background color को थोड़ा change करने है जैसे अगर देख सकते हैं यहाँ पर background color एक green है अगर इसको हमें yellowish बनाने तो क्या करना होगा आपको green के option पर जाना होगा and इसको कर दे माइनस में 93 तो आप देख सकते हैं यहाँ पर background का color है वो काफी अलग हो गया अगर मैं इसको full कर देख सकते हैं पूरी green हो गई तो green तो normal सी होती है तो मैं अभी latest में यह यह वाला काफी बढ़िया लगता है and saturation को मैं saturation को मैं normal रखूंगा and luminous को guys थोड़ा सा हलका सा बढ़ा तो guys यहाँ तक तो यह बात हो गई इस चीज की यहाँ पर आप सबको कर दिना है 10 and अब देखे guys अगर मैं आप सबको पिछली बारी photo दिखा हूं तो आप सबको बहुत difference दिखेगा अगर मैं इसको hold करता हूं तो आप देख सकते हैं काफी फीका सा लग रहा है हमारा पिछल clarity तो guys अगर आप सबको कहीं भी texture मेले तो एकना must over texture मत करिएगा इससे क्या होगा कि आपके ज़्यादा like face पे आप सबके सारे textures दिखने लगेंगे तो इसको करना है थोड़ा सा normal तक कि ज़्यादा textures भी show ना हो और clarity को थोड़ा सा ज़्यादा कर देना है तक कि आपकी photos लगे हाँ भाई बंदे ने DSLR से लिए और यहाँ बात करें विगनेंट की तो यहाँ पे side corner से blackish सा होने लगता है तो यह काफी cool लगता है हमारी photos में and guys यहाँ आप सबको कोई setting को छेड़नी नहीं है and यहाँ पे थोड़ा सी sharpness की है तो अगर आप सबको अपनी photos में sharpness चाहिए त तो आप sharpness डाल सकते हैं मैं ज्यादा sharpness नहीं डालूंगा मैं 4 पर रखूंगा अपनी sharpness and noise reduction आपको नहीं करनी है इन सारी settings को नहीं छेड़ना है and guys यह बात हो गई इस चीज की and और आप सबको कुछ edit extra नहीं करना है क्योंकि आपकी photo अप इस से ज्यादा edit करेंगे तो लग अपनी photos को अगर आप सबको दिखाओं यहां पर before and after देख सकते हैं काफी अलग हो गया हमारा पूरा photo and आप सबको save कैसे करना है यहां पर आप सबको share का option देख रहोगा share पर click करने पर export and export पर करने के बाद आप सबको quality high रखनी है and यहां पर right button से click कर देना है तो यहां पर हमारी photo चिकी है पूरी तरीके से export and यह आपके gallery में save हो गई होगी confirm and दस्तो आपने देखा कि यहां normal सी photo को अलग से जान दे दी आप सब भी कर सकते हैं इस app के through so friends यही थी मेरी आज की video इस app का हलका से tutorial अगर आप सबको editing के लिए चाहिए होगी अपनी photo को auto edit कर करना है तो मैं आप सबको prefer करना हूँ कि आप इस application के साथ जा सकते हैं so hopefully आप सबको मेरी video अची लगेंगी video अची लगेंगी तो लाइक और subscribe करें and मिलते हैं लिए वड़े में तब तक के लिए बात